जाहिन्द एब्रिवान वेल्कम बैक टुजिकेशनल हब वैफैजान आज हमारा टॉपिक है रैशनलाइजिंग दिनुमिनेटर कोई भी रियल नंबर है और उसका अगर डिनुमिनेटर हमारा अगर इरशनल फॉर्म में तो उसको रैशनलाइज करने का जो तरीका है उसको कहत है रैशनलाइजिंग दिनुमिनेटर इट मेंज रैशनलाइजिंग दिनुमिनेटर का मतलब हो गया तू कनवर्ट दिनुमिनेटर इन फॉर्म ऑप रैशनल नंबर आईए हम देखते हैं यूजे एग्जामपल कैसे मिस चीश को कर सकते हैं माले जी हमारे पास एक प्रॉब दिनुमिनेटर को दिनुमिनेटर में रैशनल फॉर्म में नहीं है तो इस दिनुमिनेटर को रैशनल फॉर्म में लाने के लिए हम उपर नीचे नुमिनेटर और दिनुमिनेटर में से मल्टिप्लाइज करेंगे जो दिनुमिनेटर में होगा यानि इनुमिनेटर इनुमिन 1 upon 7 plus 3 root 2 is equal to 1 upon 7 plus 3 root 2 into हमने क्या आगा आता है? numerator और denominator denominator में same number से multiply करेंगे जो denominator में होगा बलकि उसका sign change हो जाएगा याने कि इस बिल्टिप्लाइ बाइ 7 minus 3 root 2 and 7 minus 3 root 2 this is the simple funda to rationalize the denominator इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे इसको multiply के 1 into इतना that is 7 minus 3 root 2 तो विल्ट 7 minus 3 root 2 upon अब ये देखिया नीचे denominator में जो दोनों multiplication के form में है 7 plus 3 root 2 और 7 minus 3 root 2 ये हमारा a plus b और a minus b के form में है ये देखिये ये हो गया a ये हो गया b a and b तो विल्ट सी इट अगे a plus b into a minus b and we know the formula आपको formula पता है a plus b into a minus b that is equal to a square minus b square ये formula आपको पता है तो विल्ट इस इंटिटी और इस फोर्मूला तो हम यहां क्या देखियेंगे a plus b यानि we have 7 is the a तो 7 is square clear है minus sign minus what is the b the b is 3 root 2 तो 3 root 2 का whole square correct है next हम आगे बढ़ेंगे solve करेंगे 7 minus 3 root 2 same as it is ठीक है विस्टी बास 7 का square हमारा 49 minus 3 root 2 का square क्या होगा हमारा 3 का square हो गया 3 3s are 9 और root 2 का square हो गया आपका root 2 into root 2 that is 2 clear है next हम आगे बढ़े तो हमने क्या देखा 7 minus 3 root 2 upon 49 minus 9 2s are 18 it means 7 minus 3 root 2 upon 49 minus 18 is 31 and this is the required rationalize form of the given equation of the given problem we have clear है इसी तरह से मानले जीए कोई और कोईशन आपके पास दिया हुआ जैसे एक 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 एक्जाम्पल आप और देख सकते हैं यहां पे आपको दिया वाब मानले जीए 1 upon root 2 को rationalize करना है तो आप देखिए इस कोईशन और इस कोईशन में एक फर्क है यह वाज़ा जो कोईशन है इसमें आपको जो डियो मिनेटर है इस कोईशन में जो आपका डियो मिनेटर आप देख रहे हैं इसमें addition और subtraction है रियल नंबर का बट इस वाले कोईशन में आप देखे इसमें किसी भी तरह का आपका addition और subtraction नहीं है इस तरह की कोईशन में कुछ नहीं करेंगे इसमें नंबर से multiply करेंगे इस रूट 2 अपन रूट 2 इस वाले कोईशन में हमने क्या क्या हमने साइन को चेंज किया यानि हमको साइन चेंज करना याद रखेगा लेकिन इस तरह की कोईशन में we do not have to change the sign we just multiply the numerator and denominator with the denominator itself तो हमार answer क्या आगया root 2 upon root 2 into root 2 2 so this is the answer इसका मतलब ये हुआ अगर हमारा इस तरह का question है जिसमें हमारा denominator में कोई addition और subtraction नहीं है तो numerator और denominator में same number से multiply करेंगे without changing the sign लेकिन अगर हमारा ये इस तरह का question है जिसमें denominator में addition और subtraction है तो उसमें हम sign को change करेंगे और sign को change करने के बाद जो denominator होगा उसी को हम लिग देंगे numerator और denominator में multiplication के form में and after solving we'll find the answer and we'll find the answer I hope ये doubt आपको clear हो आगा ये session आपको समझ में आगा for any doubt let me know in the comment box stay home stay safe thank you